नमस्कार साथियों, मैं doctor Arun Kumar Verma, assistant professor राजनीति विज्ञान विभाग, एक नए विषय के साथ आपका स्वागत करता हूं। साथियों, इस लेक्चर में मैं बात करूंगा प्लेटो के उप आदर्श राज्य यानी sub-ideal state के बारे में। साथियों, प्लेटो के समस्त चिंतन का उद्देश्य एक ऐसी शासन व्यवस्था की स्थापना करना था जिसके द्वारा तत्कालीन समाज में व्याप्त अराजकता, भ्रष्टाचार, विषमता तथा अन्य सभी सामाजिक समस्याओं का अंत किया जा सके। इसी उद्देश्य से प्लेटो ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ रिपब्लिक में एक आदर्श राज्य की रूपरेखा प्रस्तुत की और उस आदर्श राज्य को स्थापित करने के लिए उसने विभिन्न प्रकार के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया, जैसे न्याय सिद्धांत, शिक्षा सिद्धांत, साम्यवादी सिद्धांत और दार्शनिक राजा का सिद्धांत। प्लेटो की मान्यता थी कि शासन संचालन एक कला है, इसलिए शासन संचालन जैसा महत्वपूर्ण कार्य केवल योग्य एवं दार्शनिक व्यक्तियों के द्वारा किया जाना चाहिए। इसीलिए वह चाहता था कि सभी राजा दार्शनिक बन जाएं। जब सभी शासक, सभी राजा दार्शनिक बन जाएंगे तो निश्चित रूप से एक आदर्श शासन व्यवस्था की स्थापना होगी और राज्य से सारी समस्याओं का समूल नष्ट किया जा सकेगा। इसी उद्देश्य से उसने सिराक्रूज के राजा दियोनिसियस को दार्शनिक राजा बनने की शिक्षा भी दी, जिसमें वह असफल रहा। उसी दौरान उसे एक दास के रूप में एजाइना द्वीप पर बेच दिया गया, जहां उसके मित्र एनिकैरस ने उसे मुक्त करा करके एथेंस वापस भेजा। वापस आने के बाद प्लेटो ने अपने अंतिम ग्रंथ The Laws का लेखन आरंभ किया और The Laws के लेखन में प्लेटो ने उन तत्वों को शामिल किया जिनके आधार पर एक उप आदर्श राज्य की स्थापना की जा सके। जीवन में मिले कटु अनुभवों से प्लेटो को यह एहसास हुआ कि जिस आदर्श राज्य की स्थापना वह अपने रिपब्लिक में करना चाहता था, वैसा राज्य व्यवहारिकता के धरातल पर संभव नहीं है, क्योंकि उसने अपने जीवन के विभिन्न प्रकार के अनुभवों से यह समझ लिया कि जिस प्रकार के दार्शनिक राजा की कल्पना करता है, जिस राज्य की कल्पना करता है, ऐसा राज्य वास्तविकता के धरातल पर संभव नहीं है। इसीलिए प्लेटो ने अपने अंतिम ग्रंथ The Laws में एक ऐसे उपादर्श राज्य की रूपरेखा प्रस्तुत की जिसके आधार पर एक उपादर्श राज्य की स्थापना की जा सके। प्लेटो ने अपने ग्रंथ The Laws में एक ऐसे राज्य की कल्पना की है जो वास्तविक है, जो यथार्थ है और जिसको व्यवहारिकता के धरातल पर स्थापित किया जा सकता है। जब प्लेटो अपने ग्रंथ The Laws में अपने उप आदर्श राज्य की योजना प्रस्तुत करता है तो उसमें उन सभी कमियों को दूर करता है, उन सभी त्रुटियों को दूर करता है जो त्रुटियां उसने रिपब्लिक में आदर्श राज्य के प्रतिपादन में की थी। और वह न केवल शिक्षा सिद्धांत, साम्यवादी सिद्धांत, बल्कि न्याय व्यवस्था में भी आंशिक परिवर्तन करता है। क्यों? क्योंकि प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में जिस न्याय सिद्धांत की बात की थी, जिस शिक्षा सिद्धांत की बात की थी, या साम्यवादी सिद्धांत की बात की थी, या दार्शनिक राजा के विचार की बात की थी, वो सभी विचार, सभी सिद्धांत अव्यवहारिक थे। इसीलिए प्लेटो जब अपने उप आदर्श राज्य की व्याख्या करता है तो उन तत्वों पर बल देता है जो वास्तविक हैं, व्यवहारिक हैं और एक यथार्थ में राज्य को स्थापित कर सकते हैं। तो यदि हम प्लेटो के उपादर्श राज्य के लक्षणों की बात करें, विशेषताओं की बात करें, तो आप देखेंगे प्लेटो अपने उपादर्श राज्य में सबसे पहले कानून की सर्वोच्चता के सिद्धांत का प्रतिपादन करता है। जैसा कि हमने बताया कि प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में दार्शनिक राजा को सर्वोच्चता प्रदान की थी और दार्शनिक राजा को सर्वोच्चता प्रदान करते हुए प्लेटो ने कहा था कि कानून अनावश्यक है, राज्य में कानून का कोई स्थान नहीं है। लेकिन सिराक्रूज में मिले अपने कटु अनुभवों से उसे यह महसूस हुआ कि दार्शनिक राजा की अवधारणा वास्तव में काल्पनिक अवधारणा है, दार्शनिक राजा की खोज करना अत्यंत कठिन है। इसीलिए उसने जब उपादर्श राज्य की योजना प्रस्तुत की तो दार्शनिक राजा के स्थान पर कानून को सर्वोच्चता प्रदान की और कहा कि राज्य की सारी शासन व्यवस्था कानून के अधीन रहेंगी, सभी व्यक्ति, सभी व्यवस्थाएं कानून के अनुसार कार्य करेंगी। तो जहां आदर्श राज्य में प्लेटो दार्शनिक राजा को सर्वोच्चता प्रदान करता था, वहीं The Laws में उप आदर्श राज्य के लिए उसने कानून को सर्वोच्चता प्रदान की। दूसरे लक्षण की यदि बात करें, दूसरे तत्व की बात करें, तो प्लेटो अपने उपादर्श राज्य के लिए एक मिश्रित शासन व्यवस्था की बात करता है, एक मिक्स्ड गवर्नमेंट सिस्टम की बात करता है। यद्यपि प्लेटो राजतंत्र को सर्वश्रेष्ठ शासन व्यवस्था मानता था, क्योंकि राजतंत्र में विवेक का शासन होता है, लेकिन प्लेटो कहता है कि प्रजातंत्र में भी कुछ अच्छे गुण होते हैं। प्रजातंत्र में स्वतंत्रता मूलभूत तत्व होता है।
इसीलिए प्लेटो ने अपने उपादर्श राज्य के लिए राजतंत्र और प्रजातंत्र दोनों के मिश्रित रूप को, दोनों के मिक्स फॉर्म को एक आदर्श शासन व्यवस्था के रूप में स्वीकार करता है, क्योंकि राजतंत्र में विवेक को प्रमुखता दी जाती है, वहीं प्रजातंत्र में स्वतंत्रता को प्रमुख स्थान दिया जाता है और दोनों व्यवस्थाओं को मिलाकर के एक आदर्श शासन व्यवस्था वो तैयार करता है, जिसे वो अपने उपादर्श राज्य में स्थापित करने का प्रयास करता है या उसकी योजना प्रस्तुत करता है। अगर तीसरे तत्व की बात करें तो प्लेटो अपने उपादर्श राज्य में जिस शिक्षा योजना की बात करता है, वो शिक्षा योजना पूरी तरीके से राज्य के अधीन है, राज्य द्वारा नियंत्रित है। आदर्श राज्य में प्लेटो ने जिस शिक्षा योजना की बात की थी वो वास्तव में एक लंबी शिक्षा व्यवस्था थी, जिसमें प्लेटो ने पाठ्यक्रम भी तय किए थे कि कब कला संगीत, कब विज्ञान, कब व्यायाम की शिक्षा दी जानी है। लेकिन प्लेटो ने उपादर्श राज्य में जिस शिक्षा योजना की बात की है वो शिक्षा योजना पूरी तरीके से राज्य द्वारा नियंत्रित है। प्लेटो राज्य को पूरा अधिकार देता है कि राज्य अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप, परिस्थितियों के अनुरूप और समस्याओं के अनुरूप शिक्षा व्यवस्था को लागू करे, पाठ्यक्रम को तय करे और राज्य के सभी नागरिकों को समान रूप से शिक्षा की सुविधा, शिक्षा कौशल उपलब्ध कराए। प्लेटो जब उपादर्श राज्य की बात करता है तो साम्यवादी व्यवस्था में भी परिवर्तन करता है। आपने पढ़ा है कि प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में एक ऐसी साम्यवादी व्यवस्था को लागू किया था जिसके द्वारा उसने संरक्षक वर्ग को, अर्थात सैनिक और शासक वर्ग को निजी संपत्ति और निजी परिवार से वंचित कर दिया था। लेकिन प्लेटो जब अपने उपादर्श राज्य का प्रतिपादन करता है तो उपादर्श राज्य के प्रतिपादन में और साम्यवादी व्यवस्था में भी परिवर्तन करता है। उपादर्श राज्य में वह राज्य के सभी नागरिकों को निजी संपत्ति और निजी परिवार रखने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। वो कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपना निजी परिवार रख सकता है, प्रत्येक व्यक्ति निजी संपत्ति रख सकता है, लेकिन संपत्ति कितनी रखेंगे उसके लिए उसने एक सीमा तय की है। उसने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप संपत्ति रखेगा, क्योंकि अगर प्रत्येक व्यक्ति को असीमित संपत्ति का अधिकार दे दिया जाएगा तो धीरे-धीरे शक्तिशाली व्यक्ति पूंजी को एकत्रीकरण कर लेंगे, तो धीरे-धीरे संसाधनों का पूंजी का केंद्रीकरण हो जाएगा और समाज में विषमता का जन्म होगा और विषमता अन्य तमाम तरह की समस्याओं को जन्म देती है।
इसी तरह वह परिवार को भी कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति अपना निजी परिवार रख सकता है, लेकिन परिवार और समाज के दायित्व में एक संतुलन बनाने की बात करता है। वो आत्मसंयम की बात करता है, सेल्फ कंट्रोल की बात करता है। वो ऐसे आत्मसंयम की बात करता है ताकि पारिवारिक दायित्वों के साथ साथ राज्य के दायित्व भी पूरे किए जा सकें। उसके बाद यदि हम बात करें तो प्लेटो अपने उपादर्श राज्य में न्याय के व्यवहारिक एवं कानूनी पक्ष पर बल देता है। जैसा कि आप जानते हैं कि प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में न्याय के नैतिक पक्ष पर बल देते हुए व्यक्तिगत और सामाजिक न्याय की बात की थी और कहा था कि जब व्यक्ति अपने आंतरिक गुणों के आधार पर या प्रधान गुण के आधार पर कार्य करते हैं तो न्याय होता है। वहाँ पर उसने कानूनी न्याय की अवहेलना की थी, लेकिन जब प्लेटो उपादर्श राज्य की योजना प्रस्तुत करता है तो एक संस्थागत न्याय व्यवस्था की बात करता है, चार प्रकार के न्यायालयों की बात करता है, एक न्यायिक प्रक्रिया की बात करता है, एक यथार्थवादी न्यायिक व्यवस्था की बात करता है और न्याय के कानूनी पक्ष पर बल देता है। इसी प्रकार यदि हम देखें तो प्लेटो ने शासन व्यवस्था की भी व्याख्या की है कि शासन व्यवस्था का संचालन कैसे होगा। प्लेटो कहता है कि शासन व्यवस्था का संचालन करने के लिए एक साधारण सभा होगी, एक जनरल असेंबली होगी, जो कि राज्य के सभी नागरिकों से मिलकर बनेगी। वो सभी नागरिक प्रशासनिक संगठनों का चुनाव करेंगे, प्रशासनिक समितियों का चुनाव करेंगे, जिनके द्वारा शासन व्यवस्था का संचालन किया जाएगा। उसके बाद हम बात करें तो प्लेटो अपने उपादर्श राज्य के स्थापना के लिए भौगोलिक तत्वों पर बल देता है। जब प्लेटो ने आदर्श राज्य की योजना प्रस्तुत की थी तो वहाँ पर उसने भौगोलिक तत्वों की बात नहीं की थी, लेकिन जब प्लेटो अपने उपादर्श राज्य की योजना प्रस्तुत करता है तो भौगोलिक तत्वों पर भी बल देता है। वो कहता है कि राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए। वो कहता है कि एक आदर्श राज्य की जनसंख्या पाँच हज़ार चालीस होनी चाहिए। राज्य की अर्थव्यवस्था किसी आधारित होनी चाहिए। राज्य की सीमाओं के बारे में बात करता है कि राज्य की, की स्थिति ऐसी होनी चाहिए जहां पर उसकी सीमाएं चारों ओर से सुरक्षित हों। और राज्य के क्षेत्रफल की बात करता है कि राज्य का क्षेत्रफल ना तो कम होना चाहिए ना ज़्यादा होना चाहिए, बल्कि राज्य का क्षेत्रफल उतना होना चाहिए जितने से उस राज्य की जनसंख्या का भरण पोषण आसानी से हो सके। तो इस प्रकार यदि हम देखें तो प्लेटो ने अपनी पुस्तक The Laws में जिस उपादर्श राज्य की व्याख्या की है वास्तव में उसके रिपब्लिक के आदर्श राज्य से बिल्कुल अलग है।
The Laws में प्रस्तुत किया गया उसका उप-आदर्श राज्य वास्तविक है, व्यवहारिक है, जिसे हम वास्तविकता के धरातल पर स्थापित कर सकते हैं और जिससे समाज में एक स्थायी, स्थिर एवं गतिशील शासन व्यवस्था का निर्माण कर सकते हैं और समाज में व्याप्त सभी प्रकार की समस्याओं का अंत कर सकते हैं। तो इस प्रकार यदि हम देखें तो प्लेटो का उप-आदर्श राज्य आदर्श राज्य से कई अर्थों में, कई आधारों पर अलग है। तो आशा है कि इस विषय आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।